दोस्तों नमस्कार कैसे आप सभी लोग एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चनल बेडिय अपने नियोज पर दोस्तों आपके याद होगा दो मई उसी दिन ये बदमाशों ने उसमिंद के नहीं चो देज़ के लेकिन अब दो पहले जिस तरह से दिल्ली के मुंड का इलाके में टिल्लू ताजपुरिया गैंग के बदमाशों ने जिते अंदर गोगी गैंग के बदमाश की हत्या की है उसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि दिल्ली में फिर से टिल्लू वर्सेस गोगी गैंग की बीच में जो गैंग बहुर होती थी वो लौट आई है देखिए पहले अटकली ये लगाई जा रही थी कि टिल्लू ताचपुरिया गैंग के बदमाशों ने गोगी गैंग के बदमाश के हत्या मुर्णका में नहीं की है बलकि ये जो है कोई और ही मामला है लेकिन अब सोशल मेडिया पर एक पोश्ट निकल कर सामने आ चुका है वो पोश्ट ये दावा कर रहा है कि टिल्लू ताचपुरिया की हत्या का बदला गोगी गैंग के बदमाश के हत्या करके लिया गया है और जो व्यक्ति यानि गोगी गैंग का जो बदमाश बताया गया जो मारा गया है वो उसके बारे में उस सोशल मेडिया पोश्ट में बहुत कुछ बातें बता रहा है तो सबसे पहले आपसे बताएं तो देखें ये पूरा मामला जो है ये शनिवार का है जो अब दिली के मुंड का इलाके में तिल्लू ताजपुरिया गैंग के कुछ बदमाश पहुंचते हैं और अपने विरोधी गैंग के बदमाश यानि गोगी गैंग के बदमाश अमिद क गोली मारकर हत्या करते हैं और कहा गया कि अमिद 22 साल का था तिहार जेल में था इस से पहले और जेल से बाहर आया था और जब वो मुंड का इलाके में पहुंचा तो उसकी बदमाशों ने हत्या कर दी फिलाल इस वादात के साथ-साथ दिल्ली और दूसरे जगहों पर इला हैं कि टेलो ताजपुरिया गेंग के वो बदमाश जिन्हों ने गोगी गेंग के बदमाश को बेरहमी से मारा है वो अभी तक गिरफतार नहीं हुए हैं इसे बीच में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी अब वारल हो रहा है जो इस हत्याकान की अगर हम कहें जिम्मेदारी ली जा रही है तो कहना गलत नहीं होगा देखिए सबसे पहले चीकु पहलमान नाम का इवक्ति है जिसने साब तोर से लिखा है कि जैस्त्रे नाम भाईयों कल रात मुंड़का में जो अमित लाकरा के हत्या हुई है उसके जिम्मेदारी में चीकु धनकड और चीकु पहलमा करता था और उसने यह भी लिखाया कि हमने किसी भी बेकसूर को आज तक नहीं मारेंगे बाद जो भी हमारे किसी एंटी गैंग की किसी भी तरीके से मदद करेगा उसका अंजाम हम अमित कितना ही करेंगे उससे नहीं च्छोड़ेंगी बाकियों रस ने आगे लिखाय कि जो को एक रुपया ना दे इनके अलामा किसी को भी और देदे लेकिन इन चोरों को ना दे किसी भी बिजनेस वाले भाई को अगर यह परिशान कर रही है तो हमें बताए हम उनसे बदला लेंगे और आगे उसने यह भी लिखा है कि जो भी इस तरह से हैं आगे बहुत सारे से मुट्य बिल्ली पर है और अपना ध्यान यहीं पर रखें कहीं और ना रहें इस तरह कि तमाम बाते कहीं गई है तो देखे चीको पहलमान दरसल जिस तरह से सोशल मेडिया पर पोस्ट कर रहा है और अमित दबंग के साथ वह सथ्याकान को जिम्हारी ले रहा है उससे यह सा दोनों को कोई एक रुपया ना दे जो भी इन लोगों की मदद करेगा यानि जो भी जिदेंदर गोगी गैंग के बदमाशों के किसी भी तरह से कोई मदद करेगा वो उनको ऐसे ही मारेंगे आमित दबंग और चीको पहलमान के फेस्बुक पोस्ट यह दावा किया जा रहा है हाला कि यह फेस्बुक पोश्ट वेरल्ट हो रहा है इसकी पुष्टी अभी नहीं हुई है लेकिन जिस तरह से टिल्लू और गोगी गैंग के बीच में अभी तक गैंग वार होता रहा है उससे यह बातें जरूर सत प्रतिश्यत कही जा रही है कि इन दोनों ही गैंगों क के बीच में गैंगवार का शिकार जो होते थे वो आम इंसान होते थे इनके पदमाश तो मारे ही जाते थे कई बार ऐसे भी देखने को मिला है कि इनके गोली का शिकार आम लोग भी होते थे जो कहीं न कहीं बिना मतलब के इनकी गोली का शिकार हो जाते थे लेकिन जब से य गोगी गैंग की तरफ से कसम खाई गई थी कि जब तक टिल्लो ताजपुरिया को मार नहीं देते तब तक गोगी का बदला पूरा नहीं होता और आखिरकार दो मैई 2023 को टिल्लो ताजपुरिया को जब मार दिया गया उसके बाद ये गैंग बोर का सलसला और भी जादा और अब चीको पहलवान अमित दबंग ने अमित जो गोगी गैंका था उसे मार दिया है कहीं न कहीं इस हत्याकान के बाद अब देश के राज़ाने दिल्ली में एक बार फिर से गैंक बोर के अशंकाएं जताई जा रही हैं वैसे दोस्तों आपको इस खबर पर अगर कुछ कह नहीं हो तो कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया नमस्ते